nagpur का ड्रग तस्कर के नाम से परिचित एनडीपीएस मामले में सेंट्रल जेल में न्यायालयीन बंदी फिरोज खान उर्फ अबू वल्द अजीज खान ने सेंट्रल जेल के बैरक नंबर चार में आत्महत्या की कोशिश की, लेकिन कोशिश नाकामयाब होने से अबू बाल बाल बच गया है। धंतोली पुलिस ने आत्महत्या की कोशिश करने के आरोप में भारतीय दंड विधान के तहत 309 का मामला दर्ज किया है। आगे की जांच पुलिस कर रही है।
nagpur में ड्रग तस्कर के नाम से परिचित और एनडीपीएस मामले में सेंट्रल जेल में न्यायालयीन बंदी फिरोज खान उर्फ आबू खान ने सेंट्रल जेल के बैरक नंबर चार में आत्महत्या की कोशिश की, लेकिन काल आया था लेकिन समय नहीं आया था, जिसके चलते आबू की आत्महत्या की कोशिश नाकामयाब रही। इस पूरी घटना के बारे में धंतोली पुलिस थाने में आबू के खिलाफ एक और आत्महत्या करने का मामला दर्ज किया गया। शहर के धंतोली पुलिस थाने के पुलिस निरीक्षक दिलीप लांडगे ने जानकारी देते हुए ये बताया कि आबू के खिलाफ सक्करदरा पुलिस थाने में एनडीपीएस के तहत मामला दर्ज था और इस मामले के तहत वो 26 जनवरी से सेंट्रल जेल में एमसीआर यानी न्यायालयीन बंदी था। उसने दोपहर दो बजे के दौरान आत्महत्या की कोशिश की। सेंट्रल जेल के अति सुरक्षा विभाग के बैरक नंबर चार से दोपहर दो बजे पानी का एक प्लास्टिक का मग्गा की नीचे गिरने की आवाज आई। आवाज आते ही जेलकर्मी शरद नीलकंठ जाधव ने बैरक चार में देखा तो वो दंग रह गया। पुलिस द्वारा बताया गया कि आबू ने ओढ़ने वाली चादर के रस्सी जैसे टुकड़े किए, बाद में उन टुकड़ों को गांठ लगा दी जिससे वह रस्सी बन गई। उसके बाद बैरक के भीतर रखे प्लास्टिक के मग्गे को बांधकर वो मग्गा सीलिंग फैन के ऊपर में फेंका, जिससे उस बनाए गए कपड़ों की रस्सी से बांधा हुआ प्लास्टिक का मग्गा छूटकर ऊपर से नीचे धड़ाम से आ गिरा, जिसकी आवाज जेलकर्मी को आई। जेलकर्मी जाधव ने जेल प्रशासन को इस बारे में जानकारी दी, जिसके बाद धंतोली पुलिस ने ड्रग तस्कर आबू खान के खिलाफ आत्महत्या की कोशिश करने के आरोप में उस पर भारतीय दंड विधान की धारा 309 के तहत मामला दर्ज किया गया। ऐसी जानकारी धंतोली के पुलिस निरीक्षक दिलीप लांडगे ने दी है। पिछले चार महीनों से आबू ये सेंट्रल जेल में बंद है। ऐसे में आज उसने आत्महत्या की कोशिश की, लेकिन आत्महत्या की कोशिश पूरी तरह से नाकामयाब हुई, जिसके चलते धंतोली पुलिस थाने में उसके खिलाफ फिर से एक बार मामला दर्ज किया गया है। nagpur के धंतोली पुलिस थाने से कैमरा पर्सन वीरेन खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur।